अब हम आज डिसकस करते हैं संक कोस्ट अभी तक हमने कहा है रिलीवेंट कोस्ट अब यह जो संक कोस्ट क्या होती है संक को ऐसा कहते हैं संक का हिंदी मीडिंग होते है डूब यह डूबी हुई कहते हैं जास संक हो गया नहीं जो डूब गई यह संक कोस्ट होती है पास्ट कोस्ट यह और लेड़ी इंकर्ड और या अब्लिगेशन और लेड़ी horizon यानि इनको कहते हैं committed cost committed cost यानि even future यानि हमने commitment कर लिया भी खर्च नहीं की है लेकिन हमें खर्च करनी है या तो खर्च हो चुकी खर्च हो चुकी है इसका भी मतलब ओल लेड़ी खर्च हो चुकी है इसकी अंदर लाइबिलिटी एराइज हो चुकी है तो यह जो sun cost होती है यह ओलेड़ी खर्च हो चुकी है तो तो दिजाद अधिश्ण कोस्ट विच अनॉट एव एनज इंफ्लोएंस और डिसीजन मेडिई नॉत तो यह जो कॉस्ट है यह decision making के लिए बेकार कॉस्ट है बेकार कॉस्ट है irrelevant है कोई काम की नहीं कोई काम की नहीं कि फिक है सबोई एक कंपनी कंपनी एक प्रोडक्ट लांच करना चाहती है प्रोडक्ट लांच करने के लिए उसने कराया मार्केट सर्वे और उस मार्केट सर्वे पर उसने 5 लाक रुपे खर्च कर दिए अब करने के बाद में अब वो डिसाइड करती है कि बैदर हमें काम सुरू करना चाहिए सुरू करें या ना करें या वो देखती है कि काम में फाइदा च्छे लाक का है फाइदा सोले सोले लाक की रिसीट होगी बारे लाक रुपे की कौन तो च्छे लाक रुपे और ना करें तो यहां डिसीजन लेने में क्या है कि यह जे पांच लाक है यह तो हमारी और लेडी खर्च हो चुका है तो हम यह देखेंगे कि सोले लाक ही है सोले लाक का रिवेन्यू है बारे लाक की कौस्ट है और पांच लाक का सरवे कौस्ट है तो यहां हम देख रहे हैं कि एक लाख रुपे का हमको नुकसान हो रहा है। लेकिन यदि यदि नहीं करेंगे तो ये पांच लाख तो हमारा जाना ही जाना है वर ये पांच लाख का नुकसान होगा। तो हमारे लिए ये पांच लाख और ये पांच लाख दोना ही केस में इर्रेलिवेंट हैं, क्योंकि ये संग कॉस्ट है, ये करे या ना करें, तो हमें डिसीजन किस पर लेना? इन दोनों पर. समझना है, कि जो स्टेफ हम ले चुके, तो वो कॉस्ट संक हो गई है, ठीक है, हमें आगे ये स्टेफ से, यानि जितना आगे बढ़ते जाओंगे, आप पीछे मुरने का रस्ता नहीं है, क्योंकि अधरवाई जितना पैसा आपने कर्च किया है, तो कहते हैं, बिना बिचारे जो करें, वो पाचे पचता है, वो पाचे पचता है, ये रामार की चौपाई है, तो इसी तरह संकोस्ट किया है, जो आपने बिना बिचार के खर्च कर दी, या किसी भी तरह खर्च कर दी, अब आप आप आपर बढ़ते हैं, या नहीं बढ़ते हैं, ये तो खर्च होईग समझ में आ गया अब एक और एक जामपिल से समझे आपने एक घर बनाने का घर अपना सजाने के लिए इंटेरियर से इंटेरियर डेकोरेटर से डिजान बनवाया खर्चा हुए पांच लाख रुपे और उसने कोस्ट बजाई कि दस लाख रुपे लगेगी अब आप ये सुचते हैं और एक दूसरा आप नहीं कराते तो ये कोस्ट लगेगी लेकिन ये जो पांच लाख रुपे इंटेरियर की है ये तो दौनों केस के अंदर लग चुकी है तो अब आपको जो खर्चा करना है ये तो और लेटी हो भी दौनों केस में अब आपके लिए रिलिवेंट कोस्ट है ये और ये जो पांच लाख और लेटी कर चुके हैं वो संग कोस्ट है समझ में आया इसी तरह मान लोग आपने डिसाइड किया कि हम कोचिंग देते हैं कोचिंग के लिए आपने टौन्टी थाउजन रुपीस फीस की जमा करा दिया इंस्टूट में जब आप जाने लगें तो आपको पता लगा पांच लाख रुबे का टैक्सी का या आने जाने का खर्चा होगा तो अब आपको जाना या नहीं जाना है ये पांच लाख पर डिपेंड करता है कोभी आप जाए या ना जाए ये 20,000 तो और लेडी आपने इंस्टूट को दे दिये यदि वो non-refundable है तो Sun cost का मतलब है जो cost और लेडी इंकर हो चुकी है यानि आपके decision से Sun cost का मतलब आपके decision से decision हाँ या नामे लेने से positive और negative लेने से जिस cost को पर कोई फरक नहीं पड़ता ना तो कम हो सकती ना खतम हो सकती है जो cost और लेडी इंकर हो चुकी है that is Sun cost अब आपने अब बंबे में हो रहा था क्रिक्ट मेंच बंबे में क्रिक्ट मेंच हो रहा था आपने 4000 रुपे की टिकट खरी ले अब आप सूचते हैं यार 2000 रुपे टेन से आने जाने का टेन का लग रहा है बंधावजे नुआ पे होटल का लग रहा है 3000 रुपे का और खर्चा है तो टोटल 7000 रुपे खर्च हो जाएंगे इस से अच्छा टीवी पर देखें तो टीवी पर देखने के लिए अब आपके लिए रिलीवेंट कौन सी है 3000 यह 4000 तो आपको बापस नहीं मिलेंगे तो यह क्या होगी आपकी इस इस संकोस्ट आप देखो या ना को देखो आप के वर यह बचा सकती है यानि जो अभी करना है जो अल्लेडी कर चुके पास्ट कौस्ट है उसको कहते हैं दूब गया जहाँ संक कौस्ट का मलत दूब आ हुआ हुआ जो रकम आती है अल्लेडी दूब चुकी है ठीक है अब समझ लिए समझे आप आए आपने सोचा एक सौप है इसको आपने क्या किया एक लाख रुपे एडवांस दिया विच्वाइ नॉन रिफंडेविल पगडी जिसको कहते है और आपने 20,000 रुपे महीने 12 महीने का आपका लॉकिन था कि यह आपको देना है अब यह सौप लेने के बाद में आपको लगा कि यदि हम आप करेंगे तो हमको 5,000,000 रुपे की हमारे को सेल होगी लेकिन 3,000,000 की हमको कॉस्ट आ जाएगी और यह रेंट हो जाएगा 2,40,000 रुपे का और यह जो एडवांस है जो एडवांस दिया हमने रिपेर वगेरा के लिए यह बापस नहीं मिलना है तो 3, 4 यह हमारे को तो 1,40,000 रुपे का लॉस हो रहा है यह रिवेन्यू है यह आपके पास दूसरा ओफसान है कि आप लाइसेंस पर किसी दूसरे को दे देते हो उससे आपको 1,00,000 रुपे मिलता है कॉस्ट कुछ नहीं होती रेंट 2,40,000 होता है 1,40,000 होता है इसमें हमको होता है 2,40,000 रुपे का लॉस दौना ही केस में हैं तीसरा केस हम कुछ भी नहीं करते तो यह भी नहीं होता यह भी नहीं होता 2,40,000 रुपे और 1,00,000 नथिंग कुछ भी नहीं करते यह बिजनिस करते हैं तो हम कुछ करें या ना करें हमारा यह रेंट तीनों केस में लगेगा यह advance हम देई चुके हैं तो जो हम already commit कर चुके यह sun cost है हमें इन दो के basis पर decision निकालना है इसमें हमें 2 lakh का फाइदा हो रहा है इसमें 1 lakh का इसमें निल का फाइदा हो रहा है तो हमें यह वाली cost को ना देखके यह decision लेना है sun cost के अंदर हमें सीखना क्या है कि जो हमें जो कुछ हम आज तक खर्च कर चुके अगर हम आगे नहीं बढ़ते हैं अगर हम आगे नहीं बढ़ते हैं तो वो sun cost है डूबी हुई है इसलिए decision में के लिए उसकी कोई के लिए ऐसी cost की no importance हम की अबल future cost के उपर कोस्ट पर decision लेंगे ओके आपने क्लास में एडूईशन के लिए पाँच एजार रुपए जमा करा दिये हैं अब आने जाने के मेक्टो का टिकट लगता है तो आपको क्लास से कितना फाइदा है क्या करना है क्लास की यदि फीस non refundable है तो आपको जो cost का decision लेना है वो decision आपको कीवल इसके basis पर लेना है कि आपके आने जाने के पैसे लग रहे हैं समझ में आगया जो चीज हम already the action ले चुके जो कुछ हम कर चुके ठीक है हमने हमें जो कुछ करना था पहले सोचना था हमने जो कर दिया action के बाद वो sum हो जाता है जो cost हो गए वो हो गए हम decision के वल future cost के लिए ले सकते हैं जो cost past में incur हो गई इसको कहते हैं sum cost ठीक है तो यह यह आप study करिए कुछ homework में question करिए फिर हम आते हैं next lecture में कुछ और concept के साथ thank you thank you very much